चलिए सर स्टार्ट करते हैं। लास्ट क्लास में हमने क्या क्या कर लिया? हमने लास्ट क्लास के अंदर एक कॉन्सेप्ट स्टार्ट किया था, दैट इज कॉन्सेप्ट का नाम क्या था sir? Sir store ledger. Store ledger के अंदर हमने देखा था यहाँ पे क्या क्या मेथड है सर। हमारा एक लीफो मेथड है, एक हमारा फीफो मेथड है। लीफो मतलब लास्ट इन फर्स्ट आउट, और लास्ट इन फर्स्ट आउट मतलब नए वाला पहले बेचना है। एक हमारा फीफो मेथड है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, पुराने वाला पहले बेचना है। और एक वेटेड एवरेज है जो कि आज वाली क्लास में हम देख लेंगे। और इसके बाद एक पीरियोडिक है जिसके अंदर तीनों मेथड सेम रहेंगे, पीरियोडिक के भी क्वेश्चन आज देख लेंगे हम। तो हमने सबसे पहले कॉन्सेप्ट को समझते हुए हमने कुछ एक क्वेश्चंस किए थे, ये सारे होमवर्क में थे। तो एक सबसे पहले हमने फीफो से कर लिया, फिर हमने इसी क्वेश्चंस को लीफो से किया। अब हम अगेन इसी क्वेश्चंस को करने वाले हैं, दैट इज किससे सर? वेटेड एवरेज से। हम इसी क्वेश्चंस को करेंगे अब किससे सर? वेटेड एवरेज से। आ जाते हैं, इसी क्वेश्चंस को करने जा रहे हैं वेटेड एवरेज से। इसको पहले सारा इरेज कर देते हैं। चलिए हमारे सामने वेटेड एवरेज को कैसे करेंगे, यहाँ पे हालाँकि क्वेश्चंस पे मत जाइएगा, मैंने इसी क्वेश्चंस को करने का सोचा है और ये हम करेंगे वेटेड एवरेज से। डब्ल्यू ए लिख रहा हूँ। सबसे पहले जनवरी 1 को 50 यूनिट का बैलेंस था, जनवरी 1 को 50 यूनिट का बैलेंस था। बैलेंस तो बैलेंस आ जाएगा कहाँ पे सर? 50 यूनिट। 50 यूनिट कितने रुपए? 4 रुपए, दैट इज 200।
पाँच यूनिट परचेज किया। देखना वेटेड वाला जो कॉन्सेप्ट होता है ना, वेटिंग वेटेड वाले का जो इम्पैक्ट आता है वो इशू पे नहीं पड़ता, वो बैलेंस पे पड़ता है। लीफो और फीफो का जो हमारा इम्पैक्ट आ रहा था वो किस पे आ रहा था? जब इशू कर रहे थे तो वहाँ पे ले रहे थे, लेकिन वेटेड वाले पे हमारा बैलेंस पे आएगा। चलिए आगे देखते हैं सर। अगले एंट्री में हमने पाँच जनवरी को 40 यूनिट तीन रुपए के हिसाब से खरीद लिए, तो पाँच जनवरी को हमने रिसीव किए 40 यूनिट तीन रुपए, दैट इज 120। अब जो बैलेंस में आप करोगे ना, तो कैसे करोगे बैलेंस में? 50 ये और ये 40, टोटल आपके 90 यूनिट हो जाएँगे, और 120 ये और 200 ये, टोटल कितने हो जाएँगे? अब एक नया रेट इसको और इसको डिवाइड करके निकालोगे, एक न्यू रेट निकालना पड़ेगा डिवाइड करके, दैट इज आपका 320, ये 3.55, मतलब सोन 55555 चलता जा रहा है, तो 3.55 आ गया। इसको अपडेट कर देंगे, अभी आएगा नहीं अगली क्लास से फोन नंबर। चलिए अगली क्लास तक सारी चीजें अवेलेबल हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है? फिर से आगे ध्यान देना, आगे आठ तारीख को फिर से रिसीव किया इसने, छोटा जरूर दिख रहा होगा लेकिन है आठ एक को फिर से रिसीव किया। कितने यूनिट रिसीव किए इस बार? यूनिट तीस और चार रुपए, एक सौ बीस। अब यहाँ कैसे लोगे? नब्बे और तीस ये एक सौ बीस और एक सौ बीस और तीन सौ बीस, चार सौ चालीस। अब चार सौ चालीस डिवाइडेड बाई एक सौ बीस, अब नया रेट आएगा थ्री पॉइंट सिक्स सिक्स। आठ के बाद आप देखो तो दस तारीख को आपने इशू किए हैं, दस एक को आपने इशू किया, तो जो इशू किया है आपने कितने यूनिट इशू किए हैं सर? यहाँ पे आपने सत्तर यूनिट, तो सत्तर यूनिट आपको निकालना है थ्री पॉइंट सिक्स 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 से, तो सत्तर इंटू में थ्री पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स, तो ये आ जाएगा टू फिफ्टी सिक्स। और यहाँ पे हमेशा एक से दो रुपए, चार पांच रुपए तक का फर्क रहेगा आपका डिफरेंस लेने, ठीक है ना। तो अब जो बैलेंस बच गया हमारा 120 में से 70 चले गए तो बचे कितने? 50। अब 50 जो बचे होंगे, मैं डिफरेंस ले लेता हूँ 140 और 256 का, ताकि एग्जैक्ट आए 256 का 116 रुपए और 3.66। हालाँकि जब आप 150 को 3.666 से मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ नहीं, 440 माइनस में 256, 184 आएगा ये।
ये जो आएगा वो आएगा 184। हालाँकि जब आप इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो मे बी पॉसिबल है कि आपको एक सौ बयासी, एक सौ तिरासी, दो तीन रुपए का फर्क दिखेगा ही दिखेगा। चलिए सर, 10 के बाद फिर बारह तारीख को फिर से अगेन आपने इशू कर दिया, तो बारह एक को आप इशू करोगे और बारह एक को जब आप इशू करोगे तो कितने यूनिट इशू करने की बात कर रहे हैं सर? ओनली 10 यूनिट। तो 10 यूनिट इशू करोगे अगेन 3.666, तो 10 इंटू में 3.66 तो छत्तीस रुपए। अब छत्तीस रुपए कुछ आ रहा है तो मैं सैंतीस कर देता हूं इसको। अब बचे कितने सर? 40 बचे। और अगर 184 में से हम सैंतीस माइनस कर दें 147, और मैंने यहाँ रेट ले लिया 366, लेकिन जब आप मल्टीप्लाई करोगे अगेन एक दो रुपए का फर्क आएगा। मैं डिफरेंस ले लेता हूं बीच का, ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सर 3.55 कैसे आया? हमने क्या करा सर, आ, 320 आया था, 320 को 90 से डिवाइड कर दिया तो हमारा आ गया 3.55। सर 320 कैसे आया? 320 पहले वाले 200 को और नए वाले 120 को जोड़ करके आया। अभी और भी आएंगे देखना। इसके बाद सर 15 तारीख को परचेज किया, जिसको समझ में नहीं आया देखना ध्यान से। 15 तारीख को आपने रिसीव किया है, कितने यूनिट रिसीव किया है आपने सर? 20 यूनिट। कितने रुपए वाले? 5 रुपए वाले। कितने हो गए? 100। ये तो ब्लैंक हो गया। अब देखो बैलेंस पहले कितना था? 40 और 20 कितने हो जाएंगे? 60। अब 100 और एक सौ सैंतालीस कितने हो गए? दो सौ सैंतालीस। अब दो सौ सैंतालीस डिवाइडेड बाय 60 करोगे तो अब रेट अलग आ गया, 4.11 आ गया। आगे डेसिमल में और भी चेंजेस है, 4.116 है, ऐसे है तो एक दो पॉइंट आगे पीछे चलेगा। 15 के बाद 25 है, 20 को आपने इशू किया, कितने यूनिट? 20 यूनिट। तो 20 को आपने इशू कर दिए सर, कितने यूनिट इशू कर दिए? 20 यूनिट। किस रेट के जाएंगे पता है? 4.11। तो 20 इंटू में 4.11, 82 आ गया, पॉइंट टू है, मैंने 82 रहने दिया। बचे कितने? 40। अब 40, अब 247 में से आप सीधा ये माइनस कर दो तो आपका कुछ मैच होता जाएगा, बस 165 रेट ही आ गया। अगर आप फिर बोलोगे सर मैं करके देखता हूँ 40 इंटू में 4.11, तो यहाँ पे आ रहा है 64.44, यानी 60 पैसे का फर्क आ रहा है, तो वो उतना चलेगा आपका, इसलिए मैं डायरेक्ट ले रहा हूं सर। इशू में 3.66 क्यों लिया कि जो स्टॉक पड़ा होगा हम उतने में ही इशू कर देंगे। यहाँ पे हमें लीफो फीफो की तरीके से पहले पुराना नहीं, हमारे पास तो एक ही स्टॉक पड़ा है 40 यूनिट। अब इसमें ये नहीं कह सकते कि कौन सा पुराना कौन सा नया, अब रेट आप एवरेज करके हर बार नया निकाल लेते हो।
चलिए सर 20 के बाद आ जाते हैं सर आ, इसके बाद कितनी तारीख आ रही है? 20 के बाद सर 24 तारीख को फिर से आपने material इशू किया है 24 को। 24 को इशू कर दिया। कितने यूनिट इशू किया सर 24 को आपने? अब 10 यूनिट इशू किया 4.11 तो ये आ गया बयालीस मान लेते हैं चलो। तो बचे कितने? 30 और 30 और एक सौ पैंसठ में से बयालीस माइनस कर दो तो ये बच गया सर 123 इस एक सौ पैंसठ में से इस एक बयालीस को माइनस किया तेईस। जब तक आप इसको खुद नहीं करेंगे ना एक बार नहीं आएगा आपको ये कभी भी। कभी भी नहीं आएगा, एक बार करके आपको देखना पड़ेगा। तो ये 4.11 अगेन हमारा रेट है। इसके बाद आपका 25 तारीख को आपने क्या करा सर 25 तारीख को आपने बेच दिया। सॉरी 25 तारीख को रिसीव किया। कितने यूनिट रिसीव किया सर? 40 यूनिट। कितने वाले? तीन एक सौ बीस। तो आपके पास 30 पहले से थे 40 आ गए तो कितने हो गए? 70 120 और 123 243 तो अब 243 डिवाइडेड बाई 70 तो रेट आया हमारा 3.47 आगे क्या कहता है सर? आपका शॉर्टेज शॉर्टेज आपका एक तरीके से इशू ही मान के करना है। शॉर्टेज क्या होता है? एक तरीके से इशू मान के करना है। तो आगे 27 तारीख पे आपका इशू हो गया। कितने यूनिट इशू हुआ? पाँच यूनिट। किस रेट के? 3.47 तो 3.47 इंटू में 5 ये आ गया हमारा सत्रह अठारह रुपए मान लो। तो बचे कितने सर? पैंसठ। टू फोर थ्री माइनस में अठारह। तो two two five divided by sixty five, three point four seven ही रहेगा। तो अभी इतना, इतने का हमारा क्लोजिंग स्टॉक बचा हुआ है। पहले यहाँ तक सभी को बात समझ में आ गया। क्या इसमें कोई परेशानी है? कोई दिक्कत? क्लियर है यहाँ तक? बताइए। क्लियर है? देखो, चैप्टर कॉन्सेप्ट में ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन है नहीं। अगर मैं सिंपल बात करूँ तो बहुत बेसिक सा क्वेश्चंस बन के आता है इसमें लीफो फीफो एवरेज। हाँ कई बार आपसे पूछ लेगा कॉस्ट ऑफ़ गुड्स सोल्ड निकालो तो मैंने बताया कि आपको कॉस्ट ऑफ़ गुड्स सोल्ड कैसे निकालते हैं, आप इशू वाले को टोटल कर दो। इशू वाले कॉलम को टोटल कर दो, बताया था ना? इसको जब टोटल कर देंगे तो ये क्या होगा? कॉस्ट ऑफ़ गुड्स सोल्ड, जितने का सामान बेचा गया है। और अगर मैंने बोला मैंने सेल इतने का किया, क्या दोनों के बीच का प्रॉफिट निकाल पाओगे? निकाल सकते हैं। चलिए।